हाय एवरीवन, मैं हूँ लक्ष्मी। मेरे चैनल Laxmi's kitchen magic में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, सफ़ेद बालों को काला करने का कोई नुस्खा ढूंढ रही हैं तो ये नुस्खा आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट होने वाला है। आजकल सफ़ेद बालों की समस्या आम हो चुकी है। एक उम्र में बाल सफ़ेद होता है तो कोई बात नहीं, लेकिन छोटे-छोटे बच्चों के भी बाल सफ़ेद होने लगे हैं। ये सबसे बड़ी समस्या है। तो आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ natural hair dye, जो बहुत ही कम चीज़ों से बनकर के तैयार हो जाता है और ये सफ़ेद बालों को पूरी तरीके से काला करता है। सिर्फ ये सफ़ेद बालों को ही काला नहीं करता है दोस्तों, बल्कि झड़ते हुए बालों को रोकता है और बालों की ग्रोथ को बहुत ही ज़्यादा फास्ट कर देता है, जिससे आपके बाल लंबे, घने, मोटे और मजबूत होंगे। दोस्तों, इसमें कोई केमिकल नहीं है, फिर भी ये आपके सफ़ेद बालों को पूरी तरीके से काला कर देगा। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, जिससे आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी तरीके से जानकारी हो जाए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दें और अगर आप मेरे वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और फेसबुक पर देख रहे हैं तो चैनल को फॉलो कर लें। तो चलिए दोस्तों, देरी न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको लेना है मंगरेल यानी कि कलौंजी। आप लोग का कमेंट होता है कि मैम कलौंजी किसे कहते हैं, तो इसे ब्लैक क्यूमिन सीड कहा जाता है और इसे नजीला सतीवा भी कहा जाता है। ये हमारे सफ़ेद बालों को नेचुरल तरीके से काला करता है। इसमें एसेंशियल ऑयल होता है जो हमारे स्कैल्प में होने वाले इन्फेक्शन को रोकता है और डेंड्रफ की समस्या को ख़त्म करता है। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये बहुत ही छोटा दाना होता है, बहुत ही ज़्यादा काला होता है। तो दोस्तों अब करना क्या है, अब यहाँ पर आपको ले लेना है लोहे का तवा। अगर लोहे की कढ़ाई है तो आप लोहे की कढ़ाई भी ले सकते हैं, क्योंकि लोहे में आयरन के तत्व होते हैं जो हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। कलौंजी में फैटी अमीनो एसिड होता है जो हमारे बालों की ग्रोथ को फास्ट करता है, साथ ही साथ बालों के झड़ने की समस्या को ख़त्म करता है। दोस्तों, बढ़ती उम्र के साथ बालों का सफ़ेद होना लाजमी है, लेकिन छोटे-छोटे बच्चों के भी बाल सफ़ेद होने लगे हैं। ये सब होता है मेलेनिन के कारण। दोस्तों, अगर आप कलौंजी के तेल का मालिश अगर बालों में करते हैं तो आप देखेंगे मेलेनिन से होने वाले नुकसानों से ये रोकता है, जिससे कि बाल सफ़ेद नहीं होते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, कलौंजी को आपको दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भूनना है, तब तक जब तक बिल्कुल ये पूरी तरीके से फूट नहीं जाता है और बिल्कुल ये ब्लैक नहीं हो जाता है। तो देखिए अच्छे से ये भून चुका है। तो अब जब ये ठंडा हो जाए तो इसे मिक्सी के जार में डाल करके इसका फाइन पाउडर तैयार कर लेना है। तो देखिए इसका फाइन पाउडर तैयार हो चुका है, तो इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे आप चाहे तो स्टोर करके भी रख सकते हैं, लेकिन शीशे के बोतल में, और जब भी आपको डाई बनाने का मन हो तो आप इसका यूज कर सकते हैं। तो फिर से हम गैस पर तवा या फिर कढ़ाई चढ़ा देंगे, लेकिन लोहे का ही लेना है दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना है। तो अब देखिए इसमें एक गिलास के करीब आपको पानी डाल देना है। पानी को आपको अच्छे से गर्म होने देना है।
और इस रेमेडी को दोस्तों स्टोर करके बिल्कुल भी नहीं रखना है, जब बनाते हैं तभी आपको इसे यूज करना है। तो जब ये हल्का सा ये गर्म हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे आंवला पाउडर। अगर आपके पास आंवला पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पे भृंगराज पाउडर भी ले सकते हैं। दोस्तों आंवला पाउडर बहुत ही ईजिली आपको मिल जाएगा, नहीं मिलता है तो आप ऑनलाइन भी इसे परचेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर दो से ढाई चम्मच आपको आंवला पाउडर ले लेना है, या फिर आप अपने बालों के लेंथ के अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं। और इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देना है। और आप देखेंगे कि जैसे जैसे ये मिक्स होते जाएगा और पकते जाएगा ये अपना कलर छोड़ते जाएगा। तो देख सकते हैं धीरे धीरे ये ब्लैक होने लगा है। तो दोस्तों आंवला हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अगर आंवले का सेवन आप खाली पेट करते हैं तो आप देखेंगे हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, बालों को हेल्दी रखता है। दो चम्मच यहाँ पे डाल देना है कलौंजी का पाउडर और इसे भी हम बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे। आंवला मेलानिन के स्तर को बढ़ाता है, जिससे उस समय ही बाल सफ़ेद नहीं होते हैं और ये हमारे बालों के झड़ने की समस्या को ख़त्म करता है। दोस्तों बालों की रुकी हुई ग्रोथ फिर से होने लगती है, जिससे हमारे बाल लंबे घने मजबूत होते हैं। तो देखिए इस तरह से आपको मिक्स करते हुए पका लेना है और आप देखेंगे जैसे जैसे पकते जाएगा बिल्कुल ये डार्क कलर सा हो जाएगा। तो दोस्तों आप मेरी वीडियो को दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हैं कमेंट करके ज़रूर से बताएं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों हम लोग क्या करते हैं, मार्केट से केमिकल वाले डाई ला करके बालों में लगाते हैं। कुछ देर के लिए तो बहुत ही अच्छा कलर देता है, लेकिन आप देखेंगे धीरे धीरे जो भी काले बाल हैं वो भी सफ़ेद होने लगते हैं और बाल हमारे डैमेज हो जाते हैं, बालों में फ्रिजनेस आ जाती है। तो ऐसी गलती नहीं करनी है। तो देखिए अब ये गाढ़ा हो गया है तो हम गैस को बंद कर देते हैं और इसे मैंने तीन से चार घंटे के लिए रखा था और कलर देख सकते हैं कितना ज़्यादा डार्क आया है दोस्तों, बिल्कुल ब्लैक सा हो चुका है। इसे और भी ज़्यादा ब्लैक करना चाहते हैं तो आप इसे पूरी रात इसको इसी तरीके से छोड़ दें। तो देखिए दोस्तों अब हम इसे एक बॉल में निकाल लेंगे और देखिए तीन से चार घंटे में ही बिल्कुल ये काला हो चुका है। तो ये आयरन की वजह से भी होता है। अब इसका यूज आपको किस तरह से करना है ये जानना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आपको इसे ब्रश या फिर कॉटन की सहायता से बालों में लगाना है और इसे तीन से चार घंटे के लिए इसी तरीके से छोड़ देना है। जब ड्राई हो जाए तो नॉर्मल पानी से बालों को वॉश कर लेना है। आप देखेंगे एक एक सफ़ेद बाल आपके जड़ से काले हो जाएंगे। दोस्तों अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा सफ़ेद हैं तब तो आपको इसे काला होने में एक से दो वीक का समय लग जाएगा। अगर बहुत ही कम बाल सफ़ेद हैं तो आप देखेंगे एक से दो यूज में ही आपके बाल बिल्कुल काले हो जाएंगे। नेचुरल चीज़ें जो होती हैं टाइम लगाती हैं, लेकिन जब इसका रिजल्ट आता है तो मन बहुत ही ज़्यादा खुश होता है। दोस्तों वीक में आप इसे एक बार ज़रूर लगाएं, अगर ज़्यादा समय मिलता है तो दो बार भी इसे लगा सकते हैं। और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताएं। वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगी है तो इसे लाइक और फैमिली फ्रेंड में शेयर ज़रूर कर दें और बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप देख पाएँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।